ओके गुड मॉर्निंग गुड आपकर नून गुड इनिंग एवरीबड़ी लास्ट लेक्चर में हमने सर्चार्ज एंड मार्जिनल रिलीप का टॉपिक यह राइट चलिए लाट आप रिकेप अपिट उससे पहले रेट्स का भी रेकेप ले लेते हैं इंकम टेक्स रेट्स इंडिविडिविव एफ एव बॉई एजपी सबसे पहले 250 नो टेक्स 252 5 5 परसंट 5 लेक्ट तो 10 लेक्ट 20 परसंटेज और 10 लेक्ट 30 परसंट अगर यू कन से सिनियर सिरिजन तो 3 लेक्ट से शुरू करेंगे 80 और मॉर देन फाइल एक्से शुरू करेंगे इंपल ओके फार्म लल्प में टेक्स रेट क्या होगा फ्लाइट 30 ओके कमनी के कैस में फ्लाइट 30 अगर टान ओवर 400 क्रोड या उससे कम हुआ दस नोट एक्सिट 400 क्रोड किस एर में फाइनांचल है 2021 तो आएगा 25 उसमें ऑप्शन भी है 115 BAA और BAB 15 परसंट 22 परसंट फ्लैट सर्चार्च उसमें 10 परसंट लगेगा ओके यहां पे इंडिवल में ऑप्शन है 115 BAC और कोपरेटिव में ऑप्शन है 115 BAC कोपरेटिव में क्या रही है 10,000 10 परसंटेश 10 to 20 20 परसंटेश और मोर दन 20 30 परसंटेश उसमें ऑप्शन है ठीक है कोपरेटिव सर्चार्च अभी सर्चार्च बाद में अभी तो टेक्स रिट कर रहे है तो टेक्स रिट हो गया सर्चार्च सर्चार्च में क्या होगा इंडिविटल एचिएफ, एओप, बीवाई, एज़ेपी उसमें अप्टू 50 लेक नो सर्चार्च 50 लेक के ऊपर और अप्टू 1 करोड सर्चार्च कितना लगेगा 10 परसंटेश more than 1 करोड, up to 2 करोड, 15, more than 2 करोड, up to 5 करोड, 25, and more than 5 करोड, 37 परसंटेश बट, एक बात याद रखना, अगर आप AOP हो, कौन हो, AOP, और आपकी AOP में, मेंबर्स कौन है, only companies तो आपका maximum सर्चार्च क्या होगा, 15, इतना क्लियर है, ठीक है, एक और बात जैसे हमने सलेबरेट देखा, वैसे कुछ special rates थे, वैसे कौन-कौन से special rates थे, 1-1-2, long-term capital gain, flat 20%, 1-1-2-E, long-term capital gain on shares of security on which yesterday is paid, exceeding 1 lakh, concessional rate, 10% percentage, okay, 1-1-1-8, short term, flat 15, 1-1-5, BBE, ठीक है, और you can say winning from lotteries crossword puzzle, BBE जो है, उसमें, यहाँ पे, BBE and BBE, BBE जो है, that is for winning from lotteries crossword puzzle, BBE जो है, वो 60 percentage, बट यहाँ पे एक बात लिखना, यह जो है, वो क्या है, for, you can say, undisclosed sources, तो उसमें वैसे तो tax rate यह है, बट उसका effective rate अगर आपको बोले, sorry, तो वो हो जाएगा 78 percentage, तो यह सारे special rate है, एक बात यहाँ में, यह special rates में ध्यान रखना, इसके उपर जो tax लगेगा, वो 20, इसके उपर जो tax लगेगा, वो 10, इसके उपर जो tax लगेगा, वो 15, इन तीनों में, जो सरचाज लगेगा, वो maximum 15 होगा, क्या होगा, maximum 15, वो provision हम आज के lecture में करने वाले है, वो मैंने pending रखा था, वो provision हम आज के lecture में करने वाले, ठीक है, वो देखेंगे practically, फिर हम local authority LLP firm में क्या होगा, 1 करोड, no search, more than 1 करोड 12 percentage, simple है, company, company में क्या होगा, up to 1 करोड, no search, 1 to 10 करोड 7 percentage, more than 10 करोड 12 percentage, और यही सरचाज domestic कमणी में है, और यही सरचाज अगर foreign company होआ तो 25, 25, और जो options वाला है, option 115 BA, 115 BA, 115 BAD, वो सभी में सरचाज flat 10, इतना clear है, इसमें कोई doubt, चलिए, तो हमने practical sums कहां तब कर लिये थे, ओके, 9 तक हो चुका था, इसमें कुछ मैंने आपको अम्मोग दिया था, क्या ओम्मोग था, 5, 6, 7, 3 questions, ठीक है, तो check the homework over here, और 9 तक हो चुके, 10 से शुरू करना है, ठीक है, दिये, हमने पर स्क्यर्ण लाँ तो चंपर • 54, 5, you can note down this answer, marginally if 900,000 find it or final tax payable 34, 22, 640. Example number 6, marginally 5,18,750. और टोटल डेक्स पेबल 70,55,750 क्लियर है? 7 5 करोट वाला टोपिक इसमें मार्जनल लिफ 17,18,600 इसमें कुछ भी डाउट है तो मुझे पूछ ले न, ठीक है? और टेक्स लापिटी 1 करोट 93,60,250 ओके? चलिए, शल्वी गॉएट ने? एक्जामबर टेम ओकी, एक हमने वो टॉपिक भी देखा था, रीबिट वाला? रीबिट पहले तो किसको आपने के बले? नमबर 1, इन्डिविजियोल नमबर 2, इन्डिविजियोल रसेरेंट होना चाहिए नमबर 3, इसकी इंकम जो है, टेक्सबल इंकम वो फाले चले सुनी चाहिए और नमबर 4, यह जो 87 ए रीबिट हैं वो कितना होगा? 12,000.8 और टेक्स वो वो वाले टेक्स में से हम कभी भी रीबेट माइनस नहीं करेंगे, ओके? मिस्टर रागव 826 रेसेरेंड इंडिया आज़ेट टोटल इंकम और 440, संप्राइजिंग इस सेलरी इंटरस्ट फिक्स डिपोजिट, ठीक है? 440 पे टेक्स करो, चलो इंडिविडियल अफ्टो 250 नील नील 5 परसंटेश यहां पर तो 440 आएगा ना 440 कितना होगा? कितना होगा टेक्स? 9000, find it आपका टेक्स कितना है? अब एज्योकेशन से जैड नहीं करना है पहले रिवेट, रिवेट, रिवुजी भी है तो देख लो इसके इंकम कितनी है? यह कौन है रागव? रेसेरेंड इन इंडिया इंकम फाइल एक्स ते कम है किनो कंडिशन फुल्फिल? यह कौन है? इंडिवेजियोल क्या है? रेसिडेंड, इंकम कितनी है? अब टू फाइल है तो फिर 87 एडिवेट आएगा कि नहीं आएगा? ओवियसली येस तो लेस रिवेट अंडर सेक्शन 87A टीक है? बट फिर भी इफ उडिवेट विवेट विद्वेट वेट विवेट विवेट 12500 और एक्ट्वल टेक्स विच्वर इस लोवर तो 9500 माइनस कर दो, X हो जाएगा नेल अब भी सर्च कर लब इडिवेशन सेस नहीं आएगा final tax payable नहीं, कोई tax ही नहीं होगा Are you getting this? Okay Terms and conditions आपको देखके रखनी है कि applicable हो रहा है नहीं हो रहा है क्या है, ठीक है? Sorry Rebate की थेरी मैंने नहीं समझाए है आपको क्या नहीं बस इतना ही है और डिटेल में कुछ नहीं है इसमें इसमें चलो clear इतना Next Example number 11 Okay अभी यहाँ पर देखोगे तो इसका tax कैसे calculate करना है Very crucial thing is there, very crucial point is there इतना है और तो अभी देखिए आपकी जो भी income है अगर हम इंडिविडियल की बात करें ठीक है इसमें भी इस लगता है सब में ऐसा ही होगा आपकी कोई भी इनकम है हलो ओके चलो हो गया है तो यहां पे अगर आप देखोगे income जो है उस पे जो tax लगता है वो एक तो होता है regular slab rate और एक है special rate special flat rate ओके नॉर्मली यहां पे अगर देखोगे long term capital gain 112 long term capital gain 112a यहां पे 20 percentage यहां पे हमने देखा कि exceeding 1 lakh हुआ तो यह होगा 10 percentage ओके शॉट term capital gain 111a flat 15 percentage ओके विनिंग जिसमें आएगा plat 30 percentage ओके तो इतने special rates है undisclosed भी है अभी वह नहीं करते है ठीक है और बाकी तो normal celebrate आपको पता है इतना clear है इसका मरलब यह हुआ यगर कहीं पे मुझे ऐसा देदे यहां पर मुझे बताओ यह long term capital gain पर tax कितना लगना चाहिए प्लाट अभी लिखना मन नहीं वन लेक वह अलग है 112 वह अलग है 111 जो है 112 जो है वह अलग है यहां पर specific लिए आपको क्या लिखा है 112 वाला मतलब 20 percentage उसमें वन लेक की कोई limit नहीं है यह भी लिखना मत 480 वाला यह गलत है तो क्या होगा 480 इंटू फ्लैट 20 परसंट हाँ वह तो मतलब हुआ ना फ्लैट रेट का यह तो मतलब हुआ 480 का 20 परसंट फ्लैट बट नॉर्मली क्या होगा यह तब होगा मतलब यह ऐसे ही होगा पराबर है बट अगर अभी मैं जिसको हाइलाइट कर रहा हूं सिर्फ उसकी बात कर रहा हूं ठीक है एक यह वाला और दूसरा यह वाला मैंने दो टॉपिक यहां पर हाइलाइट किया हुए लॉग तम कैपितल गेन फ्लैट 20 परसंटेश और चौट तम कैपितल गेन फ्लैट 111 ए फ्लैट 15 परसंटेश फिर्फ दो में यह दो में ऐस्तर बैनिफिट आपको दे रहे हैं क्या बैनिफिट दे रहें कि अगर आपकी regular income नहीं है यहां पर आपके पास बहुत सारी income हो सकती है salary, house property, business, other source यह साब आपकी income हो सकती है और वो आपके वह regular tax पर चार्ज होगी बट मान लीजे आपके पास और कोई इंकम है ही नहीं या फिर आपकी जो regular income है वो less than 250 है क्या है less than 250 मतलब that is less than basic exemption limit वो क्या है less than basic exemption limit तब आप क्या कर सकते हो जो unexhausted balance है can be utilized here सर ये क्या है अब एक बात बताओ मान लीजे मेरी regular income यहाँ पर अभी वो sum बुल जाओ 480 वाला मान लीजे मेरी regular income जो है वो 1 lakh है जिस पे 250 तब कोई tax लगेगा नहीं regular income मेरी जो है normal slab rate वाली income 1 lakh है और मेरे पास 3 lakh का long term capital gain है और मेरी regular income क्या है 1 lakh तो यहाँ पर मुझे अप्टू 250 कोई tax नहीं है यह मेरी basic exemption limit है अलब कोई tax नहीं लगेगा तो तो regular में होगा ना flat में ऐसा नहीं होगा अगर यहाँ पर आपके पास 250 की limit है 1 lakh utilize कर दिया अभी भी आपके पास 150 un exhausted limit बचा है तो यह आप यहाँ पर यूज कर सकते हो मांड लिजए यहाँ पर आपके income कितनी है 4 lakh यह यहाँ पर आपके income कितनी है 480 यह क्यों मैं figure change कर रहा हूँ क्योंकि figure से confused ना हो आप regular income मेरी कितनी है 1 lakh और आपकी long term capital gain कितनी है 480 normally क्या करेंगे हम 480 flat पे चार्ज करेंगे 20 percentage में मांड लिजए मेरी regular income जो है वो है 3 lakh regular income मेरी क्या है 3 lakh और यह कितनी है 480 तो मैं क्या करूँगा कैसे करूँगा calculation यह 3 lakh है उसमें 2 pip तक कोई tax नहीं पाचास थेजार पे 5% यह हो गया regular tax total income मेरी 780 है मांड लिजए और इसमें से यह 2 pip फरकेशन है बराबर है तो होगा क्या regular income 250 तक not tax 250 to 3 lakh 50,000 पे 5% है और यह 40 पे 20% यह समझ में आपहले अभी मांड लिजए मेरी regular income कितनी है 1 lakh मेरी regular income कितनी है 1 lakh तो मैं क्या बूलगा 1 lakh है बट मेरी income कितनी exempt है 250 तक exempt है तो 1 lakh यह पूरा exempt हो जाएगा अभी बाकी 150 बचाना limit exhausted इसको क्या बोलते है और यहां पे यूज कर सकता हूँ और balance बचेगा 330 उस पे आएगा फ्लैट 20% यह समझ रहे हो मनलब क्या वैसे तो basic exemption limit जो है वैसे तो यह जो basic exemption limit है वो किसके उपर लगता है regular income पह elaborate पह बट अगर आपके पास उतनी income ना हो जितना बेज़दे के exemption limit है 250 3 lakh 5 lakh as the case में भी तो बचा हुआ balance आप use कर सकते हो flat rate में सभी flat rate में नहीं winning में तो कभी use ही नहीं कर सकते यह दो flat rate में आप use कर सकते हो यह समझ में आया महन लीजिए आपको इस question में जो भी दिया ऐसा कुछ दिया है कि आपके पास सिर्फ poor rate income है और कुछ एही नहीं assuming तो क्या करोगे अभी आपकी income क्या हो गई 0 regular elaborate वाली और long term कितना हो गया 480 तो आप क्या करोगे long term capital gain जो है ओके उसमें क्या होगा out of 480 250 का basic exemption minus कर दो और balance जो बचा है उस पे 20% tax ले लो 46 नहीं नहीं अभी आएगा ना अभी ये जो present sum है answer to example number 11 ओके ये मैंने अभी तक explain किया था answer to example number 11 अभी ये क्या करोगे आप 46 add before we go for education says मैंने पहले भी आपको बोला है कहीं पर भी आपको rebate, relief कुछ में मिल रहा है तो minus कर दो आपकी income कितनी है individual resident income file और less than file एक तो obviously यहाँ पर rebate less होगा rebate under section 87A 12,500 minus कर दो और फिर education से set कर दो just a minute तो यह minus कर दो कितना होगा 33.8 plus education से set करो तो final answer क्या होगा 34.8 40 यह समझ में आप basic exemption limit को कैसे unexpected balance को use करना है इतना clear है this is how you are going to present the answer of this one क्योंकि यह 250 जो unexpected basic exemption limit है वो हमने यूज की है rebate के आएगा तो जो भी tax है 46 or 12,500 whichever is lower और फिर हम education says add करेंगे that is how it will be इतना clear है अगे बढ़ते हैं यहाँ पे मैंने आपकी बहुत सारी practice के लिए है इंडिविडियोल जो है उसके बारे में सरचार्ज के साथ या marginal जहाँ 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 पे आती है you need to see that क्या आ रहे या रहे है ठीक है उसके हिसाब से आपको यह practice करनी है 12 is in ombok ऐसे ही question यहाँ पे दिये है example number 13 यहाँ पे बहुत आपको दिया है तो जहाँ पे rebate आएगा नहीं आएगा need to check that तो 12, 13 that will be a normal practice के लिए हमने वैसे तो ऐसे questions कर लिये है एक एक्जाम में यह question आपको पूछा गया था January 21 old syllabus में computer text library of Ms. Payal female resident age party where her total income is 5.50 assuming there is no income in the nature of capital gain तो 5 करोड़ फिप्टी थाउजंड अनॉर्मल स्लेबरेट आएगा सर्चाज भी आएगा और यहाँ पे marginal relief भी आएगी कटोप के ठीक बाजू में है राइट करोगे अभी राइट नाउ चलो गोएड अज है अज है अज है आएगा झाल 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 आपको यहां पर क्या पूछ रहे टेक्स लाइबड़ी ठीक है इतनी माजिनलिक आ रही है जिसको नहीं आ रहे हैं यहां पर ज्यान दो ठीक है सबसे पहले हम क्या करेंगे टेक्स ओन टोटल इंकम मुलब यहां पर 5 करोड 50,000 यह आपकी है टोटल इंकम इस पर हमें टेक्स कैलक्रेट करना है ओके यह नॉर्मल इंडिविडियोल येस अप्टू 10 लैक टेक्स के आने वाला है 1 लाक 12,000 फाने ओर अब्टू 5 करोड 50,000 कि टना टेक्स होगा 4 करोड 90, 50,000 इस पूसका 30 परेटेज 148 इसका 30 परेज यह नॉर्मल इसका 30 परेज़ रहो नॉर्मल इस पूस्का तो अभी टोटल कर दो दुन होगा यह टोटल ही बोला आपने वन करोड पॉर्टीएट लेक यह टोटल ही बोल दिया आपने ठीक है अभी यहां पर सर्चाज कितना होगा तो यहां पर सर्चाज कितना आएगा 37% एड़ करो सर्चाज टोटल टेक्स टू करोड टेक्स इंक्लूडिंग सर्चाज अभी मार्जिनल इपली के लिए हम क्या करेंगे तो वहां पर टेक्स इंक्लूडिंग सर्चाज और टोटल इंकम उसमें से हम लैस क्या करेंगे टेक्स ओन फाइव करोड एन इंकम इन एक्सेस ओफाइव करोड इंकम कितनी एक्सेस है और यह टेक्स क्या होगा फाइक क्रोड पे पहले टेक्स के अल्क वेट कर लोक तो टेक्स यहां पर क्या होगा एक तो वन्ट्व पाइंड एंग और यहां पर 490 पर जायगा ना और हो जैगा total total 1 crore 85 lakh 625 यह दो माइनस कर दो गिव में अमार्जिनल रिलीफ 17,48,050 तो यह 17,48,050 माइनस कर दो और फिर 4% कर दो यह आ जाएगा आपका final x माइनस कर दो सब अख़ं मार्णास कूसे 17, 44, signals between 1 बात बाति से झाल झाल कि णика'll कि अनार किया दो सवक्ति करते कर दो क्भाशा त acompan में धिन्ये कर दो सकार pregunta कर दो सकते हुआ आयांक That a cultura course design suppose włas Beyond डि़ाओ और मैंक्र लार्मान स्वादका टानाया формयिs अर् बादलि स्वाद आ65 करा लार्मार का functioning आधिνा थैय। अब यह जो भी questions हैं उसके लिए come back to this chart सर्चार्ज के बाद यहाँ पर लिखा है कि आपको यहाँ पर special benefit दे रहे हैं और वो क्या benefit है see to it ओके नेक्स टॉपिक सर्चार्ज अब देखे यहाँ पर कुछ special हम करने वाले हैं कि normally अगर आप देखोगे individual HR में सर्चार्ज का rate क्या होता है आप to 50 lakh no surcharge 52 1 crore 10 percentage 1 crore 2, 2 crore 15 2 crore 2, 5 crore 25 percentage more than 5 crore 37 बट कुछ ऐसी special income है जिसके tax pay सर्चार्ज maximum 15% लगेगा उससे ज्यादा नहीं ऐसी कौन-कौन सी income है तो सिबिरिटी ने वो प्रेस रिलिस किया कि अगर आप individual HR, AO, P, B, O, I artificial judicial person कोई भी हो और आपकी income अभी देखे मुझे बताओ 15% सर्चार्ज तक कब आएगा when you will be having 15% सर्चार्ज 2 crore तक 2 crore तक आएगा ना 50 lakh तक no सर्चार्ज 50 lakh to 1 crore 10 percentage 1 crore to 2 crore 15 percentage तो 2 crore तक तो कोई problem नहीं है सब में common आएगा बट जब आपकी income कौन हो आप individual HR, AO, P, B, O, I HGPs कोई भी और अगर आपकी income 2 crore से ज्यादा है सर्चार्ज कितना हो जाएगा 25 5 crore से ज्यादा है 37 बड़ाबर ही बट department ये चाहते हैं बले ही आपकी income 2 crore से ज्यादा हो बले ही आपकी income 5 crore से ज्यादा हो बट ये जो हम special income आपको बता रहे हैं कौन कौन से special income भई एक हे 111 ए 111 ए short term flat 15 long term capital gain 112 latest amendment latest amendment long term capital gain 112 वो भी अभी इसमें आ गया पहले नहीं था पहले नहीं था अभी वो भी इसमें आ गया मतलब क्या long term capital gain section 112 जो है उसके tax में भी maximum सर्चाज कितना लगेगा 15 percentage are you getting this फिर long term capital gain 1128 वो कौन सा long term capital gain arising from यह actually 115 BAC यहां पे नहीं आना चाहिए और करके last में लिख दो section section 115 BAC आएगा बट last में वो भी amendment तो यहां पे एक और आएगा यहां पे dividend यह इनोंने यहां पे अगर आप देखोगे तो 111 A, 112, 112 A और 115 BAC और 115 BAC और आप यहां पे देखोगे इवन डिविदेन भी है इसमें तो यह चार्ट में मैंने आपको दिया है कि कुछ ऐसी इंकम है जिसके इंकम के टैक्स के उपर सरचा जाएगा maximum 15 percentage irrespective of income maximum कितना होगा 15, कम होगा तो चलेगा बट maximum कितना हो सकता है 15, कैसे समझाता हूँ आपको पहले मुझे यह बताओ, आपकी इंकम पचास सेवन करोड के बीच में है, कोई परक नहीं पढ़ता 10%, यह सरचाज किस पर होता है, सरचाज is always additional tax on tax, बराबर है, मान लीज़ा आपके इंकम 10 लाग, आपके STCG 111 है 20, LTCG 15, लॉंग तम कैपिल इन 112 है 20, और 25, तो यह आपकी आपका स्लैप क्या हुआ 50-1 करोड के बीच में, मान लब आपके यह सारे टेक्स, यह सारी जो इनकम है, उसका जो भी टेक्स आएगा, वो तो हम करेंगे, बाद में पता चलेगा, तो इसका जो भी टेक्स आएगा, उस पे कितना लगेगा, 10% सरचाज, are you getting this or not, मान लब क्या करना है, बाइद वे, यह टेक्स किस पे लगेगा, एक बात बता दो, यह अधर इंकम है, स्लैप रेट, टेविरन है, स्लैप रेट, यह सब में क्या लगेगा, स्लैप रेट, फिर यह 1-1-1 है, चौट टाम 15%, यह 20%, यह 10% इन एक्सेस आफ, 1 लाग, बाइद यहां पे 19 लाग पे लगेगा, यह 1 लाग से जितना ज्यादा है, उस पे 10 परसन लगेगा, तो पहले हमें क्या करना है, यह टेक्स कैल्कुलेट कर लो, फिर यह जितना टोटल टेक्स आता है, सबी पे 10 परसन सर्चाज होगा, समझ में आया, तो सर वेसे तो 50 लाग सर्चाज ते 1 करोड के बीच में सर्चा 10 परसन लेजी आ रहा था, तो इसमें कुछ नया है, क्या नहीं है, यह पॉइंट पॉइंट नमबर वन में कुछ नया, आपने बोला कुछ क्या नहीं, वो तो जो कर रहे थे हैं, वो ही करना है, पॉइंट नमबर टू, आपकी तो यहाँ पर होगा क्या समझो, सर्चाज रहेगा 15 परसनेच, इसमें भी कुछ नया है, नहीं, कुछ नया नहीं है, लब 15 परसनेच तक तो कोई फरक पढ़ने वाला नहीं है, 15 परसनेच सर्चाज तक कोई फरक पढ़ने वाला नहीं है, जैसा हम कर रहे थे हैं, वैसा ही क टेक्स करो, उस पे सर्चाज 10 आता है तो 10, 15 आता है तो 15, सब पे सर्चाज common लगाओ, 15 तक सब पे सर्चाज common लगाना है, इतना clear है, तो यह circular मतलब का क्या है, मतलब का अब होगा, तो करोण से अब जब increase होगा न, क्योंकि यह circular ही 2 करोण, 5 करोण से एक से रिट तब applicable है, तो यहाँ पे, 3rd में क्या हुआ, आपकी dividend 51, short term 44, long term 42, long term 112A, 55, 3 करोण, इन सभी का टोटल करो, सभी का टोटल करो, टोटल ओपॉल, कितने लाक्स हुए या करोण हुए, आपकी टोटल इंकम क्या हुई, तो यहाँ पे, टोटल इंकम आपकी कितनी आ रही है, is it 4,92, like, बराबर है, मुलब यह, it is in between 2,25 करोट, लैप क्या आया, जब आपकी इंकम 2,25 करोट के बीच में है, what should be the surcharge, 25%, बराबर है, normally यह था, अब जाके यह circular applicable हुआ, क्या, जब आपकी इंकम 2 करोट से ज्यादा है, 5 करोट से कम है, तो surcharge कितना लगेगा, आपका जो भी tax है, उस पे 25%, बट, कुछ ऐसी special income है, कुछ ऐसी special income है, जिस income के tax पे surcharge maximum 15% लगेगा, और वो special income है, dividend, एक बात समझाना, dividend flat rate नहीं होता है, dividend जो है, वो normal celebrate होता है, तो dividend का जो भी tax आएगा, वो, short term का जो भी tax आएगा, long term का जो भी tax आएगा, और ये long term 112A, उसका जो भी tax आएगा, इन सभी के tax के ऊपर सरचाड लगेगा, maximum 15%, और ये जो normal celebrate वाल income है, 3 करोट, उस पे सरचाड लगेगा 25%, एस सर, तो फिर क्यों हमें अभी surcharge भी लोग लोग calculate करना पड़ेगा, yes, obviously, yes, are you getting this or not, okay, category number 4, इस में क्या होगा, आपकी income अगर यहाँ पे देखोगे तो 5 करोट से उपर है, 5 करोट से उपर मतलब 37% सरचाच, तो again, again, dividend 111A, 112, 111, 112A, यह सारी जो income है, उसके income के tax के उपर, यह सारी जो income है, कौन-कौन से dividend, STCG 111A, LTCG 112, LTCG 112A, यह सारी जो income है, उसके उपर जो tax आएगा, उसके उपर जो सरचाच आएगा, वो 15も और बाकी की income है, उसके उपर जो tax आएगा, उसके उपर जो सर्चाज आएगा वो 37 मुलब शॉट में बता दो कहना क्या चाहते हूँ इन शॉट, शॉट में सिर्व इतना है कि नॉर्मली जो सर्चाज आपका स्लेबरेट के इसाब से लगता है वो ही लगेगा 10, 15, 25, 37 बट अगर वो स्लेब में, अगर कोई इनकम, कोई इनकम मदलब एविडेन, चॉट टम 111A, लॉंग टम 112, 112A, ऐसी कोई इनकम आई, तो उस पे जो सर्चार लगेगा, वो मैक्स तू मैक्स 15, उससे ज्यादा नहीं लगेगा फिर चाहे वो इनकम बले ही तू 5 करोट की केटेगरी में फोल हो रही है वो इनकम बले ही 5 करोट प्लस के केटेगरी में फोल हो रही है लिपार्टमिन मदलब दिया, आप हम अल्यड़ी फ्लैटरिक लगा रहे है तो आपके उपर जो हम सर्चार लगाएंगे, वो 15 से ज्यादा नहीं लगाएंगे, don't worry समझ रहे हूँ तो कब्भी भी यह सारी जो इनकम है, उस पर सर्चार चार्ज कब्भी भी, कोई भी इनकम हो 15 से ज्यादा नहीं हो सकता इतना क्लियर है बराबर है तो यह लेटेस्ट एमेंटमेंट देखो होगे, तो यहाँ पर एक 112 एड हुआ है और एक 115 बसी एड हुआ है इसका मदलब क्या हुआ यह जो 115 बसी है ओके 115 बसी क्या है ओप्शनल, तो ओप्शनल ओप्ट करोगे तो वहाँ पर भी सर्चार्ज मैक्सिमम कितना लगेगा 115 बसी में 15% मदलब मेरी मांड लीजे मेरी नॉर्मल, अभी ये सब इंकम बुल जाओ मेरी नॉर्मल इंकम 6 करोड है मेरी नॉर्मल इंकम क्या है 6 करोड अभी मैं रेगुलर टेक्ट बनूँगा तो 6 करोड के साब से टेक्स और 37% सर्चार्ज अगर मैं यहाँ पर 115 BAC opt करता हूँ तो 115 BAC वाला elaborate लगेगा जो deduction exemption मुझे नहीं मिल रहे थे वो नहीं मिलेंगे और उस पर जो text पर सर्चार्ड लगेगा maximum कितना लगेगा 15 percentage इस अगे हैं यहाँ पर देखिए कौन कौन सी section है यह सब है इसमें 115 BAC भी एड़ हो गया है is that clear तो यही चार्ड है चलिए फिप्स एक और केटेगरी है यहाँ पर एक और केटेगरी है और वो केटेगरी क्या है वैसे तो आपकी total income 225 करोड हो रही है तो 25 करोड में केतना लगेगा 25% माण लीज़े अभी इसका total क्या हुआ अभी का more than 2 करोड you can check that more than 2 करोड 3 करोड 22 लाइड तो उस पे क्या tax लगेगा सर्चाज क्या लगेगा 25% ये समझ रहे हो 25% है ये समझ रहे हो बट इसमें से ये सारी जो income है वो निकाल दो इसमें तो इसमें सर्चाज का लगेगा maximum 15 अभी उसके बिना जो other income है वो कितनी हो गई नॉर्मल वाली 1.1 तो वो तो 2 करोड से ज्यादा नहीं होई ना तो उस पे भी 15% है वह अब सब में 15% लगेगा इतना क्लियर है तो अभी इससे सर्चाज क्याल्कुलेट करना है यह तो यह सब क्याटेकर है यहां पर मार्टिनल की थेयरी तो मैंने आपको जो फॉर्मिला लगाई थी वही यहां पर है तो दूंट वरी फॉर्पस ही फिर हमने 8788 देखा था उसकी भी थेयरी इमने समझ र कत्म हो जाने के बाद लास में मैं थोड़ी थेयरी कर आँगा आपको यह जो पैंडिंग है थेयरी वह चलिए अभी प्रैक्टिकल में आ जाओ और प्रैक्टिकल में हम कहां पर पहुंचे थे ओके बीपॉर डैट अठीक है यह मैंने आपको अंबक दिया है लेटिट भी व अगरवाल एज 40 years Mr. Agrawal एज 40 years a resident in India has a total income of 4.50.00.00 comprising long term capital gain 112.00.00.00 55.00.00 कि एक काम करते हैं कि उसको लगलग केटिगरी में डिवाइड कर लेते हैं तोटल है पूर करोड फिप्टी लाइग आपको सर्चाज कितना लगेगा तो सर्चाज का रेट क्या होगा स्लैप 25 परसंटेज बड़ा बड़ है इसके हम डिवाइड करेंगे क्या यहां पर एक तो है लॉंग टर्म गें यह कौन सा हुआ वन वन टू 55 लेक फिर शॉट टर्म गें शॉट टर्म गें वन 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 ए 65 और अधर इंकम अधर मतलब वो स्लैपरेट वाली हुई यह स्लैप है यह स्पेशल है 3,30 टोटल चेक करो 450 हो गया टोटल चेक करो 450 हो गया एजुमिंग उन्होंने 115 BAC opt नहीं किया एजुमिंग उन्होंने 115 BAC opt नहीं किया ठीक है तो क्या यहां पर सबसे पहले हम टेक्स केल्कुमेट कर लेते हैं टेक्स में होगा क्या यह तो स्लैपरेट लगेगा ठीक है तो अभी थ्री करोट टेक्स ओन अगरवाल इसाब से देतो मुझे यह कौन है यह कौन है अगरवाल 40 एर रेसिदेंट ठीक है तो यहां पर अप्टू 10 लैक रुपीज 1,12,000 पाइंट अप्टू 3 करोट 30 लैक्स ओके तो यहां पर कितना होगा 3 करोट 20 लैक्स उसका 30 परसेंटेज कितना होगा 96,00,000 यह टोटल कर दो यह टैक्स ओन यह क्या हुआ टैक्स ओन नॉर्मल स्लेबरेट के इसाब से ठीक है अभी हम टैक्स क्याल करते हैं एक्स ओन long term capital gain under section 112 इसमें क्या होगा यह 50 फाइल है कि इसकी income है यह कौन सा है 112 112 मतलब कितना टैक्स लगेगा flat 20 percentage 11 और short term capital gain under section 111a 65 इसमें कितना टैक्स लगेगा 112a में माइनस वन लेक्स होता है लॉंग टम में 10 percentage वो नहीं दिया यहां पर इस पर कितना लगेगा लिए तत्षी, 95 गॉुटेव टोॉ। टोल टैस् वन करोड सेवेंटी लेक टी सेवेंट पाइट इस इट अभी सर्चार्च सर्चार्च का स्लेबरेट क्या है 225 मतलब 25% जब भी सर्चार 25 या 37 करो तो याद रखना वो सर्क्यूलर और उसमें क्या बुला था अगर आपके यह 450 में कहीं पे भी डिविडेन है नहीं है लॉंग तरम 112 है हाँ शॉट टरम 111 है हाँ तो इसके इंकम के उपर जो टैक्स आता है वो टैक्स पे मैक्सिमम सर्चार्च क्या हो जाएगा 15 मतलब यहाँ पे नॉर्मली सर्चार एक होगा 15 और 25 तो 15 किस पे लगेगा 15 पर्सेंटेज ओन यह जो 11 लेक और 9.75 है इन दोनों के tax के उपर सर्चाज लगेगा 15 percentage only और जबकि normal income है उस पे सर्चाज लगेगा सर्चाज always लगाना tax पे यह समझ रहे हो मैं लग सर्चाज में भी केटे करी होगे हाँ इसलिए मुझे यहाँ पर अलग-अलग tax calculate करना पड़ेगा चलो 3,11,250 और 25 percentage में 24 ले 1,25 total कर दो let's be at grow let's including सर्चाज अभी यहाँ पर कोई possibility of marginal rate obviously no cut off क्या है 2 crore 2 crore कहाँ पर 450 कहाँ पर तो marginal rate तो calculate करने की जरूद यहाँ पर नहीं है सीधा add कर दो health and education says 7 075 total कर दो तो 1 crore 51,7,950 देख लीचे तो अभी यहाँ पर दो पर दो दो 1 crore 51,7,950 is that clear तो this is how we need to use that benefit of that circular जिसमें special rate में आपको सर्चाज कम लगेगा फुरा कम लगेगा कर दो कर दो उन्ज्ड़ 1 cm अनल पर दो 2 2 2 2 3 झाल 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 झालिए। next example visiting वेश्टर स्टर्मा एज 62 रेसिदेंट एज 62 रेसिदेंट बेजिक एग्जेम्शन त्री लेक लेना है अब टू 10 लेक टैस आए 1 लेक 10 थाउजन टोटल इंकम 2 करोर 30 कमप्राइज इस आप टोटल इंकम 2 करोर 30 लाग एक बात बताओ अगर आपके टोटल इंकम जो है वो 230 हुई तो नॉर्मली सर्चाज क्या आएगा 45 पॉसंट ओके बट यहाँ पे अगर आप देखोगे क्या खीस में से लॉंग टम कितना है लॉंग टम 112, 52 शॉर्ट टम 111A 64 और अधर इंकम 1 करोर 14 यह कौन सी केटेगरी है एक बात समझो यहाँ पे इन दोनों का जो भी टेक्स आएगा उस टेक्स पे सर्चाज कितना अप्लिकेबल होगा 15% वले इंकम 2 करोर से ज्यादा है अभी इसमें 15 आ रहा है तो बाकी की इंकम कितनी बची लेस देन 2 करोर तो यहाँ पे भी सर्चाज कितना हो जाएगा इसका वलब सभी में 15% हो जाएगा समझ रहे हो यह बले इंकम आपकी 2 करोर से ज्यादा है बट उस इंकम में यह जो special rates है वो वाल इंकम included है तो बाकी 2 करोर से ज्यादा नहीं हो रहा है हाँ अगर यह 2 करोर से ज्यादा हो था तो यहाँ पे हम कितना लेते हैं 25 getting this जैसे यहाँ पे हुआ more than 2 करो 25% तो यहाँ पे सर्चाज पॉर्मन लगेगा सब पे चलिए तो पहले tax calculate कर लेते हैं tax on 1 करोर 14 लग but make sure यहाँ पे आपको क्या करना है slab rate up to 10 लग क्या होगा because senior citizen तो यहाँ पे tax हो जाएगा 1 लग 10,000 और 10 लग से लेके 1 करोर 14 लग तक that is 1 करोर 4 लग उस पे उपर 30 percentage कितना होगा 31 लग तो टोटल बराबर है फिर टाक्स ओन long term capital gain 112 तो यहाँ पे होगा 52 लग और उसका flat 20 percentage और short term capital gain 111 A 64 लग 15 percentage तो यहाँ पे गिव में the tax 1040 और यहाँ पे 960 total tax 52 लग 52 लग 10 सर्चार्ज अभी यहाँ पे सर्चार्ज केतना लगेगा सब पे 15 क्यों बले ही आपकी income 2 करोर से ज्यादा है और normally सर्चार 25 आना चाहिए बट special को अटा दो तो दूसरी जो other income है वो 2 करोर से ज्यादा नहीं है तो यहाँ अभी सब पे कितना आ जाएगा 15-15 15 tax including सर्चार्च तर ची आपकी ज्यादार्च ज्यादा है उप्गोपब। प्यादा है 1784 प्यादाट 16 24 पाइव इट जिरो 62 550 80 चलिए तो अभी इसको नो डाउन कर लो आप इच्छे से यह समझ में आ रहा है अगर आपके सामने आंसर होता न तो यह इतना जिल्दी से समझ में नहीं आता यहाँ पर थोड़ा टाइम लगेगा बट अच्छे से आपको माइंड में उतर जाएगा ठीके समझ में भी आ जाएगा बट जब आप आंसर के उपर से करते हो तो तब तो हो जाएगा बट जब अंसर लाएगा तब प्रोब्लेम होगा प्रोपार करेंड कились क्किंश, माईंस, प्रोपारण, अएग्यियम, प्रोपारण, भीष नखस, तो ह। अच्या बिएभा, बिएगा ब्ट च्याट Plus görün pencil झाएद से च्छल करेंएगतों छिएग बट बट प्र unable स्ट्रवार श्राइब कर दो नियुक्त विए बाइब कर दो अगर टोटल इंकम ही दिया है तो अपार तॉम्हीं कुछ सोचना घिए जो भी आपकी केटिकरी आ थी और फिर जो पर जो भी सचजलेहती आजाता है वह अहां पर यह तो यहांबर इस वह बोला ना किरने इस लिए प्र tirar कर रहे हैं अभी यहां पर देखिए यह लास्ट के जो तूद्धी त्री क्वेश्चन्स हैं वो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन वह लब यह जो ऊपर के जो चार्ट है उसके इसाब से बनाए गए क्वेश्चन है कर दो कि तो नॉर्मल है हाँ यह वाला है यह 17 नहीं मैं जो बोल रहा हूं वो 18 ओन्वर्ड चलिए 17 देख लिजिए कॉंप्यूजर टेक्स लाइबर्टी ओर एसस्ट्मेंट यह 23-24 रेसे डेट 50 और टोटल इंकम नॉर्मल रेट नॉर्मल स्लैब रेट तो यहां पर देखोगे लॉंग तम कैपितल गें 112 रुपेश 2 लाइब लॉपेश 2 लाइब रुपेश 1 तो अभी नॉर्मल स्लैबरेट कितना बचा नॉर्मल स्लैबरेट कि इंकम क्या हुई रुपेश 9 लाइब तो सबसे पहले टाक्स रुपेश 9 लाइब रुपेश 9 लाइब रुपेश 9 लाइब तो नॉर्मल स्लैबरेट में यह कौन है यह कौन है मिस्टर एच 50 ठीक है तो अप्टू 10 तोरी यहां पर तो 9 लाइब ही है तो 252 5 पहले तो अप्टू 250 नील 252 5 5 % 12500 यहां पर नॉर्मल टेक्स आएगा 92 अभी वन बाइन वन लेते जाते हैं टेक्स ओन स्पेशिल इंकम टेक्स अट्स पेशिल रेट तो सबसे पहले लॉंग टम कैपिल गें 112 इस पे आएगा 2 लैक और इसका होगा 20 परसेंटेज 40 फिर लॉंग टम कैपिल गें 112 इसमें क्या होगा वो वन लैक माइनस करना है तो 350 में से पहले हमें क्या करना होगा माइनस वन लैक और 250 पे 10 परसेंट लगेगा 25 यह बुलना मत STCG 111 A 5 लैक विसका 15 परसेंटेज विन लैक का 30 परसेंटेज 30 इसमेंटर टर्टेज 262 262 अभी कुछ सर्चाज आएगा क्या 250 लैक नो सर्चाज सीधा कर दू मैंड Health and Education says 4 percentage अभी इसको नोट डाउन कर लो मैंड कर लो अधे अधे इसको नोट डाउन कर लो मैंड आप अधे झाल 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 चलो इतना क्लियर है इसमें कोई डाउट झाल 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 नहीं हो सकते झाल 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 तो आजाएए एक्जाम्पल नंबर यू कें से 18 पे तो ये है आपका एक्जाम्पल नंबर 18 जिसमें मैं प्राक्टिकली करवाँगा आपको झाल येएन प्राक्टिकल नंबर 18 इंबर यहां इख्छाम्पल नंबर 18 पे यहां Cornet वो है रुपेज 90 लाग ओकी वैसे भी हमने पहले किया था कि आपकी जो भी टोटल इंकम है उसको हम दो हिस्सों में डिवाइड करते हैं एक इंकम जिसपे नॉर्मल स्लेब रेट लगेगा एक इंकम जिसपे स्पेशल रेट लगेगा तो यहाँ पे भी वही हम करेंगे सबसे पहले इसको दो हिस्सों में बाट ले कि आपकी जो इंकम है इंक्लूडिंग डिविडेट इंकम 10 लगेगा मुझे यह बताओ डिविडेट पे टैक्स कितना लगेगा डिविडेट पे नॉर्मल स्लेबरेट ही लगेगा डिविडेट पे नॉर्मल स्लेबरेट लगेगा मुझे लग यहाँ पे नॉर्मल स्लेबरेट के इसाब से हम जा रहे है तो डिविडेट में भी उतना ही लगेगा नॉर्मल डिविडेट रुपीज 10 लग short term capital gain यहाँ पे special rate लगेगा yes special rate of tax मतलब flat rate ओके जो income flat rate पे tax हो रही है जिसमें है short term capital gain section 111A 20 lakh जो actually किस की सब से taxable होगा यह जो है वो flat 15% की साब से taxable होगा बराबर है next long term capital gain section 112 यह flat 20% की साब से taxable होगा 15 lakh और long term capital gain 112A 3 lakh बट यहाँ पे tax कैसे होगा 10 percentage बट in excess of 1 lakh in excess of 1 lakh ओके next और क्या है other income other income तो अदलब other income अदलब other source नहीं other सारी slab rate वाली income तो वो 25 लाग अभी total कर लो match हो गया 90 lakh उसमें कोई doubt एक बार देख लो total match हो गया उसमें कोई doubt 90 हो गया telly कर लो अब यहाँ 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 पर 35 लेक पर नॉर्मल टेक्स लगेगा ओके और यहाँ पर सारे special rates तो चलिए 1 by 1 calculate करते हैं सबसे पहले calculate करते हैं tax on rupees 35 lakh at slab rate चलो मुझे 35 lakh पर slab rate calculate करके दो यहाँ पर कितना होगा 40 years और Mr. B individual 250 no tax 252 5, 5, 2, 10 अब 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 10,000 सीधा कर दो अब तो 10 lakh अब तो 10 lakh क्या होगा rupees 1 lakh 12,000 find it और more than 10 lakh but up to 35 25 lakh पर 30 percentage कितना होगा sorry 7 lakh 50,000 अब इसे tax calculate कर रहे हैं अभी total कर दो slab rate का total tax कितना हुआ 862.8 इसमें कोई doubt अभी one by one tax at you can say flat rate okay flat rate वाली जो भी income है उसका हम बारी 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 tax calculate करते हैं सब से पहले short term capital gain 111 इस पर कितना लगेगा 20 lakh और उसका flat 15 percentage कितना होगा 3 lakh फिर हम यहाँ पर calculate करेंगे long term तो long term capital gain section 112 इस पर कितना होगा 15 lakh और flat 20 percentage 3 lakh 3 lakh इस नो डाउन करते जाओ साथ okay so यहाँ पर 3 lakh next long term capital gain 112 इस पर क्या होगा 112 in excess of 1 lakh मतलब यहाँ पर सिर्फ 19 lakh लेंगे क्यों क्योंकि यहाँ पर 10 percentage in excess of rupees 1 lakh into 10 percent concessional rate is it 190 so अभी गिव में total tax यह सब आगया मतलब यह tax किस पर ऊपर हुआ 90 lakh पर ऊपर tax हुआ समझ रहे हो चलिये तो यहाँ पर tax on total income of 90 lakh 16 lakh 52,000 पॉइंड अभी आपकी income क्या है आपकी जो income है वो है 90 lakh तो भी सर्चार्ज का rate क्या लगेगा 10 percentage सर्चार्ज और ओर तो यहाँ पर यह जो tax है उसके उपर हम कर दे add सर्चार्ज 10 percentage 165 250 तो टैक्स इंक्लूदिंग सर्चार्ज 1817750 सर यहाँ पर marginal relief देखना ही नहीं है इसको नहीं देखना है limit से बहुत ज्यादा है margin relief कैसे करते हैं 50 lakh की cut off है 52 lakh तक रहेगा ओके अभी यह तो 90 lakh है देखने के ज़रो दी नहीं है ठीक है ignore it add health and education says 4 percentage 7 2 0 1 8 9 0 1 8 9 0 4 6 0 tax payable total इसको नोट डाउन कर लो पहले इसको पहले नोट डाउन कर लो झालोगा झालोगा 1 1 2 2 2 2 2 2 1 2 1 3 1 2 2 झाल झाल okay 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 झाल प्ट्मिन आप झाल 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 चलो यह था आपका पॉस सिचुएशन जहां पे सर्चाट 10% का 10% रहेगा कोई फरक पढ़ने वाला नहीं है सिचुएशन नमबर टू जब आपकी टोटल इंकम वन करोड से ज्यादा है फिर वो वन करोड की टोटल इंकम में है आप वो स्पेशल रेट वाली सारी इंकम कंसिदर कर लो 111A, 112, 112A, डिविदेन सब कुछ है और that is exceeding रूपीज 1 करोड अप टो 2 करोड तो नॉर्मली सर्चाज का रेट कितना लगता है 15% और ये सारी स्पेशल रेट वाली इंकम है उसमें भी 15% तक तो कोई प्रॉब्लेम नहीं है तो ये सिचुएशन भी कुछ खास नहीं यहां पे एक एग्जामपल लेते हैं एग्जामपल नमबर 90 जिसमें आपको दिया है दिविदेन इंकम 10 लाग है चौट तम 111A 40 लॉंग टम 112A 55 लॉंग टम और यहां पे 112A दो बार लिख लिया यह 55 लाग पाला जो पॉस्ट है उसमें 112 है क्या है यहां पे 112 है तो 112 55, 112A 35 लाग एनदर इंकम 50 लाग आपकी टोटल इंकम होई 1 करोड 85 लाग चेक करूँ तो यहां पे होगा क्या आपको कैल्कुलेट करना है 1 करोड 85 लाग का टेक्स और वो जो टेक्स होगा वो सभी टेक्स पे 15% सर्चाट लगेगा are you getting this sorry 1 करोड 90 लेग हो रहा है हाँ वो चेंज किया था तो यहां पे 90 कर देते हैं 1 करोड 90 लेग क्या आपकी टूटल इंकम है टूटल इंकम है रूपीज 1 करोड 90 लाग अभी आपको क्या करना है यहां पे tax at normal slab rate पहले तो इंकम at normal slab rate और यहां पे flat rate इंकम dividend income 10 लाग है वो तो normal slab rate वाली है dividend रुपीज है long term capital gain 1 1 2 55 लाग long term capital gain 1 1 2 A 35 लाग और short term capital gain 1 1 1 A 40 लाग और अधर इंकम तो वो तो normal slab rate वाली है तो यहां पे out of 1 करोड 90 लाग यह 60 लाग income ऐसी है जो normal slab rate के इसाब से होगी और बाकी की जो income है वो special flat rate के इसाब से इसके tax calculate कर लेते हैं यहां पे सबसे पहले calculate करते हैं tax at normal slab rate 60 लाग पे यहां पे एक बार चेक कर लेना कोई senior season तो नहीं है residence senior season नहीं 52 तो कोई problem नहीं है अप्टो 10 लेक रूपीज 1 लग 12 थाउजन find it beyond 10 लेक अप्टो 60 लेक मतलब कितना हुआ 50 लेक कैसे taxable होगा 30 percentage मतलब रूपीज 15 लेक तो अभी आपका total slab rate normal slab rate के इसाब से tax कितना हो जाएगा 16 लेक 12 थाउजन find it चले यहाँ पर दिखेंगे tax at spatial rate या फिर flat rate तो short term capital gain 111 A 40 लेक उस पे कितना लगेगा 15 percent flat 6 लेक लोंग term capital gain 112 A तो यहाँ पे 10 percent in excess of 1 तो 34 लेक पे लगेगा 10 percentage 340 लेक और नेक्स लोंग term capital gain 112 यहाँ पे 55 लेक जो है उस पे उपर लगेगा flat 20 11 लेक तो गिव में तो टोटल टेक्स 20 20 20 30 36 लेक 36 52 लेक अब ही मुझे बताओ इंकम कितनी है 1 करोड 90 लेक कितना लगेगा सर्चार्ज के लिए सी एक बात समझे न सर्चार्ज आपको क्या देखना है अभी आपकी टूटल इंकम कितनी है 1 करोड 90 अभी उसके लिए सर्चार्ज कितना लगेगा 1 करोड के बीच में अगर हुआ आपकी इंकम तो सर्चार लगेगा 15 यहाँ पे भी हमें कोई प्रॉब्लेम नहीं है क्यों क्यूंकि 15 परसंट तक यह सब स्पेशल रेट वाली जो इंकम है उसके बाद 2 करोड से ज्यादा इंकम होगी तब चाहके यहाँ पे कुछ चेंज आएगा यहाँ पे अभी बाइफर्केट करने की जुरूद नहीं आपको टोटल टेक्स मिल गया चाहे वो नॉर्मल हो चाहे वो स्पेशल हो सभी पे सर्चार कितना लग रहा है यहाँ पे 15 परसंटेज तो एड़ सर्चार चार पाइब पोर सेवन है टोटर टेक्स शचाहँ थो उन्याश पे टो यहाँ इल सवयर नहीं है VII अई को 16 0 85 85 total चेक कर ले ना एक बार आपके बरो से चलो इतना क्लियर है फर्स टू के टेजरी में प्रॉब्लम होगा ही नहीं हाँ सिर्फ tax calculate अलग-अलग करना है आपको फिर तो जो total tax है उस पे सीधा सरचाज apply कर देना है तो यह आपका हुआ example number 19 category number 2 for facial rate of surcharge आपका है आप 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 अ आप आप कहffic आप झाल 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 यहाँ पे जो next category है वहाँ पे होगा क्या समझो अब हम इस category में जाते हैं जब आपकी total income 2 crore से ज्यादा है अब नोर्मल सर्चाज का rate कितना हो जाएगा 25 बट आगे आपको notification दिया उसमें specifically बुलाएं क्या बुलाएं इन सभी income पे जो भी टेक्स आएगा उस टेक्स पे maximum सर्चार्ज कितना लगेगा 15 तो यहाँ पे हम अभी categorize करना पड़ेगा मान लीजे एक example लेते हैं तो यहाँ पे अगर आप देखोगे 111 है 112, 112 and dividend dividend की जो भी income है उसमें सर्चार्ज कितना लगेगा not exceeding 15 not exceeding 15 एक example लेते हैं आपके dividend income है यह example number 20 है आपके dividend income है 51 short term gain है 44, long term 42 long term 55, 112 other 3 करोड तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यह जो 3 करोड है उसका जो भी tax आएगा 3 करोड है उसका जो भी tax आएगा उसपे सर्चार लगेगा 25 फिर dividend का 51 lakh जो है उसपे जो यह 3 करोड का जो भी tax है उसपे सर्चा जाएगा 25 dividend 51 lakh है यह income है अभी इस income पे जो tax आएगा वो tax पे सर्चा जाएगा 15 not only that बढ़ी इस सभी का जो tax आएगा इस सभी tax पे सर्चार लगेगा 15 तो अभी हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा समझो यहाँ पे जो से हमने income में division किया हुआ था वैसे ही अभी division tax का करना पड़ेगा और सर्चार का भी करना पड़ेगा कैसे एग्जामपल लंबर 20 एग्जामपल लंबर 20 एज 58 टोटल income 4 करोड 92 लाग मलब 225 करोड की category में है मलब नॉर्मली सर्चार लगेगा 25 बड स्पेशल जो भी income है उसके tax के उपर सर्चार लगेगा not exceeding 50 नो ओके चलो बड़ यहाँ पर biggest problem क्या होगा पता है dividend बड़े dividend की problem के वज़े से उन्होंने practically calculate नहीं किया हुआ I consider that way अगर आपको problem नहीं होता तो calculate करके देते यहाँ पर लिख दिया है आपने module में भी 3 करोड के उपर जो भी tax आएगा उस पर 25% सर्चार ले ली dividend का 51 ना आएगा उस पर 15% सर्चार ले ली यहाँ पर 25% ले ली पर tax कितना होगा क्योंकि अगर हम यहाँ पर bifurcate करेंगे tax normal income को normal slab rate तो उसमें आएगी dividend dividend normal slab rate में आएगी ना 51 लाइग special rate या फिर flat rate long term capital gain 42 लाइग यह कौन सा है 112 ठीक है long term capital gain 112 A 55 short term capital gain 111 44 चिक और अधर other income पर 3 करोड मलब होगा क्या समझो आपको यहाँ पर क्या करना है 3 करोड 51 लाइग पर normal tax calculate करना है और इन सभी पर special पहले तो tax calculate कर लेते हैं okay चले तो पहले आम क्याक्रत करते हैं tax so tax at normal slab rate on these things सबसे पहले अप्टो 10 lakh rupees 1 lakh 12,000 0.8 more than 10 lakh 2 3 करोड 51 कितना होगा 3 करोड 41 3 करोड 41 पर 30 पर संथे पर संथे चांट करोड कितना होगा 1 करोड 2 lakh 30,000 give me total of these two 1 करोड यह किसके ओपर टेक्स आया नॉर्मल्स लेब्रेट ओं त्री करोड प्रिप्टी वन लाए पिर हम क्याल्किलेट टरें के टेक्स ओं टेक्स एट टेक्स एट लाटरेट इसपेशल रीड ओके यह टेक्स है इसके ओपर सर्चाज कर देज़े यहां पर पर सकते हुँ बढ़र पहले आपको टोटेक्स अलग से करना पड़ेगा फिर सर्चाज एट करना पड़ेगा अमलब प्रेजिंटेशन वाइस हम करेंगे वैसे ही अलग-अलब तरके पहले पूरा प्यादर टेक्स काल्कुरेट कर लो प्रेक्स काल्कुरेट करने के बाद हम सर्चाइज करेंगे वैसे केटेगराइज करेंगे डूंट परी फ्लाट रेट हाँ लॉंग तर्म कैपिटल गें 112 42 लेक का 20 परसंटेज 840 लॉंग टॉंग तर्म कैपिटल गें 112 A 10 परसंट इन इसस फ्रूपी 1 लाग 54 लाग विज़ पुसकर 10 परसंटेश 5, 40 short term capital gain 1, 1, 1 A 44 लाइ और उसका 15 percentage कितना होगा अभी total tax कितना होगा अभी अभी एक प्राइ यूऑर राइ यह आपको क्या मिला टेक्स? अब यह आपको करना क्या है? सर्चार्ज करना है यह जो तीन करोड का टेक्स है उस इंकम के उपर जो टेक्स आएगा उसके उपर सचा लगेगा ट्वेंटीफाइग ओकी? 42 लेक्स इंकम है उसका जो टेक्स 42 लेक्स इंकम है, 44 लेक्स इंकम है, 55 लेक्स इंकम है उसका जो टेक्स आएगा उस पर 15% सर्चार्ज और दिविजिन इंकम 51 लेक्स है उसके 15% problem यहाँ पे क्या होगा यह तीनों तो अलग है हमारे पास यह तीनों tax में हम कितना search rate लगने वाले हैं 15 पर problem यहाँ पे है कि जो dividend है वो slab rate वाली income है लब यह जो tax है उसमें 3,51,00 का tax है तो यहाँ पे मुझे categorize करना पड़ेगा कि ये जो 1 करोड 3,42 पाइंट आया उस में से डिविदेन का टेक्स कितना और अधर इंकम का टेक्स कितना टेक्स ओन डिविदेन कितना टेक्स ओन अधर इंकम कितना क्योंकि स्लैब में तो हम देखते नहीं है स्लैब में तो स्लैब है अभी ये भी दो तरफ से calculate कुछ सबता है and I tell you and I challenge you आपको black and white में किसी भी मटर में नहीं मिलेगा ये calculate किया हुआ अभी institute ने क्या क्या आपको बोल दिया ये भी 51 lakh का जो भी tax आएगा उस पे 15% कर दो तो बताओ ना calculate करके कि कौन सा tax आएगा वो तो आप कहीं पे भी बता नहीं रहे हो वो तो आप कहीं पे भी बता नहीं रहे हो तो you should clarify that कि ऐसे ऐसे calculation करना है तो भी मैं अपने इसाब से दो वीज आपको बताता हूँ ठीक है दो नो लोजिकली करेक्ट है एक जब भी celebrate आता है तो यहाँ पे होता क्या है कि up to 250 no income no tax 250 to 5, 5 to 10 10 above तो अगर मुझे normal मैंसे कोई भी income के उपर tax calculate करना हूँ कि इसके उपर कितना tax आया कैसे बता चलेगा तो वो हम कैसे calculate कर सकते हैं we can apply one concept called average rate of tax क्या concept apply कर सकते हैं average rate of tax तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा यह जो tax आया वो कितनी income पाया 3,51 पे on 3,51 लाइक बराबर है तो हमें क्या करना है proportionate कर लेना है यह 1,3,42 पाइंड है वो 3,51 का है तो 51 का कितना 3 करोड का कितना proportionate are you getting this एक हम क्या कर सकते हैं proportionate कर सकते हैं यह समझ में आ रहा है see simply मुझे यह बताओ यह tax किसका है पहले तो मुझे बताओ dividend dividend जो भी है वो income है 51 लाग और other income है 3 करोड अभी मेरे पांच income है कितनी पांच एक other income एक dividend long term 112 long term 112 है short term 111 है अभी यह 5 income मैं से मुझे बताओ सरचाज किस पे कितना लगने वाला है सिर्फ एक income है other income जिसके other income के tax के ऊपर सरचा लगेगा 25% बाकी चारों की income जो है उसका जो tax है उस पे सरचाज कितना लगने वाला है 15 तो यह तीनों में तो मुझे कोई problem है नहीं है मैं सिधा क्या कर सकता हूँ 840 का 15 540 का 15 660 का 15% सरचाज आ गया यह तीनों income का तीनों income के tax का बट problem क्या है dividend की जो भी income है 51 उसका जो भी tax है उसका सरचाज 15% लगना है बट 15% लगाओगे किस पे सरचाज किस पे ऊपर है tax के ऊपर सरचाज किस के ऊपर है tax अभी 51 का tax कितना बताओ पता नहीं क्यों पता नहीं क्योंकि हमने थो 351 का combine करके कर दिया था क्योंकि वो तो normal celebrity है अभी यहाँ पे एक option क्या है आप ऐसा करो proportionate कर दो यह 1 crore 3,42,000 पाइंड है यह किस के ऊपर है 351 पे उसमेंसे dividend कितना 51 51 का कितना 3 crore का कितना divide कर दो एक यह option दूसरा हम जो है न वो अभी देखिए यह calculation कौन करता है ऐसे सिख खुद तो मुझे जो beneficial है वो मैं कर सकता हूँ मुलब आप department ने अगर कुछ ऐसा नहीं बुलाए कि आपको यह circular निकाला तो आई challenge department also आपको यह बताना चाहिए था कि अगर dividend की income आती है तो उसका tax कैसे calculate करना है वो भी मैं तो बता दो circular में वो भी नहीं बताया है तो यहाँ पर हमें जो beneficial लेवले जितने कैसे आपने बोला dividend के उपर जो भी tax आएगा उसके उपर सर्चार लगेगा 15% तो मैं ऐसा मान लू कि मेरी income कितनी है 3 करोड की अभी 3 करोड की income होई तो कैसे tax लगेगा अब तो 10 lakh 5%, 20%, whatever फिर बागी का 2 करोड 90 lakh पे कितना लगा 30 मुझा लब dividend जो 51 है उसपे भी 30 लग सकता है मुझा लब मैं ऐसा मान तो dividend मज़े लास्ट लगा तो 51 पे सीधा 30% flat rate लग जाएगा I don't mean to say dividend पे flat rate है मैं यह नहीं बोल रहा हूँ मैं यह बोल रहा हूँ कि other income 3 करोड है उसपे मैंने slab लगा दिया अभी इसपे मुझा कितनी भी income एड करूँगा tax कितना लगेगा 30 तो dividend 51 है उसपे उपर 30% उसके उपर क्या हुआ 30% tax rate लग गया मैं ऐसा क्यूं कर रहा हूँ मैं ऐसा क्यूं कर रहा हूँ क्यूंकि इस से सी को benefit होगा सर्चार्च कम लगेगा दोनों calculation करके बता तो कैसे कम लगेशन ठीग है पहले हम क्या करते हैं यहापे यह जो 1 करोड है यह जो 1 करोड है उसका मैंने bipurcation कैसे किया assuming ओके इसका bipurcation कैसे किया इसके उपर मैंने 30% assume कर लिया assume मतलब 30% रिजी लगेगा क्यूंकि मुझे बटाओ 10 लाग तक जो है वो 5% 20% लगा बागी का 341 है उसपे कितना लगा बागी का जो 341 है उसपे कितना लगा 30 तो मैं ऐसा consider कर रहा हूँ कि 341 मैं से 51 है तो यह 51 लेक पे 30% लगेगा कितना बहुत higher level के logic जा रहा हूँ higher level पे logic लेके जा रहा हूँ समझे न कितना तो बागी का अधर्स में हो जाएगा बता दो कितना होगा remaining 1 करोट 3,42.8 मैं से 15-30 माइनस कर दू यह समझ माया आभी मैं क्या करूँगा समझो सर्चार्ज में add 20 सर्चार्ज यहां पर लखेंगे add 25% on tax of rupees 3 करोड 3 करोड रूपीज के income के उपर जो टैक्स है उसके उपर सर्चार्ज लगेगा 25% ok अभी समझना 15% on dividend long term capital gain 112 112A short term capital gain यह सभी का जो tax है मतलब कितना tax है देखिए तो यह मैंने dividend में कितना किया 1530 plus 840 plus 540 plus 660 यह जितने भी tax हैं उन सभी पर 15% total करके देतो सही से calculate करना 5x 35.8 35.8 सही है अभी यह होगे आपका total सर्चार्ज यह total सर्चार्ज जो है वो tax में add कर दो 151 151 151 151 151 151 15 15 15 कि इतना थोड़ा हुगा, वन करोड, विप्टी वन लाइग, हाँ, ट्वेंटी वन, ओके, अभी इस पे पो परसेनेट कर दोर हो जाएगा, ठीक है, बोलो, वन करोड, थ्री लेक, 42.8 का बाइफरकेशन कैसे किया, 51 लैक जो है, उसके उपर टेक्स और 3 करोड के उपर टेक्स, यह वन करोड, थ्री लैक, 42.8 का टेक्स किस पे, 3 करो 51 तो मैंने क्या मान लिया तो डिविदेन है उस पे 30% tax लगा डिविदेन पे 30% tax लगा ओके और बाकी सब जो है उस पे डिविदेन लाग्त में है क्यों यह सा कर रहा हूं सम्द डिविदेन के tax में मुझे 15 ठकाता सर्चाड लगेगा अभी मैं average करूँगा ना एक काम करो average करो हाँ वो ज्यादा हो जाएगा 103 42 find it divided by 351 करो और percentage calculate करके दो मुझे इसको बोलेंगे average rate of tax मुझे rate चाहिए 103 42 find it divided by 3 करो 51 लाग into 100 29.47 पुड़ा फरक पड़ेगा 30 और 29 अभी आपने दूसरे तरीके से भी calculate करके बता देता हूं मैं आपको मतलब आएम वर्रिंग पूर इस तिंग कि ना ही इंस्ट्रीट ने क्लियर किया है ना income tax department में क्लियर किया है कि यह dividend के ऊपर जो tax है वो कैसे करोगे actually logically क्या होना चीए पता है logically average rate of tax होना चीए मैंने यहां पर क्या किया 30 किया whichever is more beneficial to SACS आ करके ओके यहां पर 4% करके मझे final tax देतो परक कितना पड़ेगा बता देता हूं मैं आपको 157.970 बराबर है अभी परक कितना पड़ेगा समझो यहां पे मैं क्या करूँगा यह 1 करोड 3,42 फाइंड है यह है tax on 3 करोड 51 कितना रूपीज 1 करोड 3,42 फाइंड बराबर है अभी इसका बाइफर केशन करना है मुझे 51 and 3 करोड तो proportionate करओ proportionate average rate की साबसे यहां पर हम बाइफर करते है tax on 51 and tax on 3 करोड average average rate की साबसे अभी इसका बाइफर केशन करो यहां पे 51 पे कितना आएगा कितना 1530 का 152 हो गया ठीक है नो प्रोब्लेम एक मैंने क्या किया दिविरन के ऊपर 30% लगा ऐसा बान लिया और 3 करोड़ों पे लगा दिया और यहां पे मैंने क्या किया अभी हम क्या करेंगे फिर आपके यहां पे यह कॉपी हो जाएगे अज़िटिस अब ही टैक्स फूलन नहीं रहेगा उसमें परक पड़ेगा अभी सर्चाज में परक पड़ेगा जो परक पड़ेगा वो कहां पर पड़ेगा सर्चाज सर्चाज पर क्या होगा हम calculate करेंगे 25 percentage on 88, 39, 744 इतना फरक नहीं पड़ेगा 22 का 32 थोड़ा हो जाएगा ओके 22, 930, 6 और बाकी यहाँ पे 15 percentage on, यह किस पे होगा? आ come out उकने ए और यहँ सोरी यह वाला 15 लकश तू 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 त। गयाँ इन दोनों का टूतल सही है इन दोनों का टूतल सही है प सॉकते हाँ, 5 Lak ? १िने रिए टो आयूंग, गजा हाविए, वेलेखिए टो आयूजग, इस अप्टेश्च्च, इस उनने हो देखिए, बेहाविए, टो आपकर लेखिए, भरने हैवाविए। अग्रोज का गै Chamnon विड ट्टटल प्रध्री है मंहें एंग्रोर्ण 2,800 विश्वuch drawing पारत विष्तेञे कस्ट में बंन्र इंग्रोड़ेजी आसे Stadt मन夏 देविधिर सेढ उन टांटख़ंड सेवस्टे वरैंटीट विटायं 12देडिडोंड परनी तीड़रेख में ऋ्विए त consistent क पर्टेंटेज करो 29.47 या फिर प्रपोशनेट करो अभी मुझे सिंपल है 3 करोर 51 का कितना प्रपोशनेट में यहां पर प्रपोशनेट किया है तो और तो मैंने क्या कर दिया था यह जो dividend है उसका 30% बाकी जो बचा वो 3 करोड का dividend है उसका 30% बाकी जो बचा वो अधर बे तो आप क्या कर सकते हो देखिए दो option है यह या तो dividend पे ऐसा consider कर सकते हूँ 30% यह आ गया ओके और बाकी का consider कर लो या तो फिर average अपलाई करके कर सकते है लॉजिकली स्पेकिंग दोन और टेक्टिंग में कोई गल्दी नहीं हो सकती है प्राक्टिकली क्योंकि clarify मैंने as I said आपको बोला कि ना ही module में कुछ clarification दिया है ना ही department ने है तो आप कर सकते हो ऐसके around 3000 में ताउजन के ओके चलिए भी यह लग दो कर दूज़ कर दूज़ कर दूज़ कर दूज़ कर दो और यह जब 25% सर्चा जो 37% सर्चा जोगा उसमें ही problem हो सकता है बाकी आगे कुछ problem नहीं होने वाला नहीं पे भी झाल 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 यहां पर मैं आपको मॉडिल में देखा था हूँ कि लोग क्या कर रहे हैं यहां पर देखिए आपने लिखा एक्जामपल लंबर 9 बराबर हैं और फिर क्या बोला? कि ये इतनी इतनी इंकम है उस पे उपर सर्च आठ 10% लगेगा फिर बोला एक्जामपल 10, एक्जामपल 11, एक्जामपल 12, एक्जामपल 13, कहां पे, एक्जामपल कहां पे आगे आप देखोगे ना एक्जामपल, बस इलिस्टेशन आ रहे हैं, फिर आगे जाके आप देखोगे, कोई एक्जामपल है, कहीं पे भी, ये 9, 10, 11, कुछ नहीं है, पे तो सब कुछ कतम हो गया, 5, 6, तो वो आपने एक्जामपल 9, 10, 11, अब बस होगे, वो एक्जामपल है, बस, आप ये वो प्राक्टिकली कैल्कुलेशन दिया ही नहीं है आपने, कहीं पे भी, ठीक है, चलो, वो आपके उपर रख रहें, आप समय ज़रोगे, चलिए, नो झार के तो, आप मैं पे भी, उरल रहें, आपस थाया है, दो अझार रहें है, वो आप language, आपगे. झाल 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 चलो next category number 4 अगर आपकी income more than 5 crore है more than 5 crore सरचार लगेगा यहाँ पे 37 percentage rate कहाँ पर चला गया पता नहीं ओके but 111 112 112A dividend इन सभी पे maximum सरचार कितना लगेगा 15 यहाँ पे एक example लेते हैं और यह आपका example हो गया example number 21 और यहाँ पे अगर आप देखोगे 6 crore पे 37 percentage 6 crore के tax के उपर 37 percentage और बाकी जो हैं उन सभी पे सरचार लगेगा 15 चलिए तो वो example करते हैं यहाँ पे अभी example 21 आपकी income total कितनी है total income 8 crore 17 lakh अभी इन सभी का calculation आपको करना है और मुझे बताना है ठीक है और मुझे आपको करते हैं ओके चलो इन आपको करते हैं नॉर्मल स्लैबरेट इन आपको करते हैं and flat rate income so dividend income 60 lakh other income 6 crore यहां पे 6 परोड 60 लाग जो है उसके उपर tax calculate करना बढ़ेगा normal celebrate और long term capital gain 112 रुपीज 42 लाग long term capital gain 112 A 65 और short term capital gain 111 A 50 लाग चलिए अभी मुझे tax on normal income देजिए tax on रुपीज 6 करोण 60 लाग कितना होगा हाँ total tax normal celebrate के इसाब से 1 करोड 96 लाग 12 थाउजन पाइंड अभी हमें क्या करना है इसमें से मुझे dividend like dividend जो है वो है 60 लाग और others जो है वो 6 करोड है तो मुझे क्या करना है यहाँ पर 30 परसंटेज कर लो ठीक है तो dividend पर क्या लगेगा यहाँ पर हम करते हैं 18 लाग tax on dividend और बाकी का अधर मिल लेते हैं यहाँ पर alternative solution proportionate भी कर सकते हो फिर हम क्या करेंगे flat rate tax long term capital gain 112 42,20 परसंटेज परसंटेज अभी तो समझ में आ गया क्यों कर रहें ठीक हैं 640 और short term capital gain 111 A 50 परसंटेज अभी तो समझ में आ गया क्यों कर रहें ठीक हैं spr गया क्यों क्योंकि अपर हुआ में डाय पर रहेंख इस है शेुए तो यहां पर यह जो अधर इंकम है 6 करोड की उसके उपर जो टैक्स हैं उसके उपर सरचाज कितना आएगा 37% तो 37% on tax on अधर इंकम नॉर्मल्स लैबरेट वाली तो अब यहां पर होगा 1 करोड 78,12,000 उसका 37% सरचार्च बहुत ही बार ही सरचार्च और फिर 15% सरचार्च लगेगा on तो यहां पर एक तो है डिविरेंट जिसको अमने कंसिरर किया 18,000,000 प्लस 840,000,000 प्लस 640,000 और प्लस 750,000,000 इनका 15% 604,000,000 , 50,000,000, 500,000,000,500,000, 600,000, 50,000,600,000 5500,000,000 टो फिर 50,000,000,000,000,500,000,000, walfोफ आञे यहां बाफोप्राच टक bilateral сч मma üzophone 1070,000,000,500,000,000,100,000,000,500,000Д conviction, 15%. टोटल कितना है हाँ 2 करोण 90 लेक उसका 4 पर्षेन एट कर दो फाइनल आंसर दे दो 3 करोड 1 लेक 99 130 एक बार खेक कर लो सभी लो चलो कितना है अग्राइब बाता है चलो, आभी देखें, लास्ट केटेगरी जो है, उसमें तो कुछ नहीं है, उसमें है क्या, वैते तो आपकी इंकम 2 करोड से ज्यादा है, तो 2 करोड से ज्यादा होगा, तो 25 परसन लगेगा, बट अगर आप 111 A, 112 A, ये स्पेशल रेट वाली जो इंकम है, वो अटा दे, त तो यहाँ पर होगा क्या, सभी पर 15 परसन लगेगा, even if your total income is almost 3 करोड 22 लाग, बट फिर भी सर्चाज कितना लगेगा, 15 परसन, क्यों ऐसा, क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखो, ये सब पर तो सर्चाज 15 लगने वाला है, अभी इसके अलावे इंकम कितनी है, 2 करोड से कम तो वहाँ पर भी सर्चाज कितना लगेगा, 15, तो इसमें तो क्या है, 15 परसन सर्चाज, जो हमने पहले किया, वैसा ही question, वैसे तो हमने ऐसा question आगे किया था, क्या, आगे हमने, अगर आप यहाँ पर देखोगे, तो ये 16 questions जो किया, वैसा ही था, वैसे तो आपकी इंकम कित कितना होना चाहिए 25% है फिल भी यहां पर कितना जगाया दिखिए यह special income है उस पर 15 लगेगा तो बाकी income जो बची उस पर उपर भी सर्चाज 15 लगेगा तो सब पर common कितना हो गया सर्चाज 15 तो इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है इंपल सा question है चलिए इतना क्लियर है मार्जिनलिक तो हमने पहले ही कर दिया है ठीक है ओके यहां पर मैंने आपको जो homework दिया है 12-13 वो आपको करके आना है और अभी भी कुछ theory यहां पर पैंडिंग है chapter 1 अगर आप यहां पर देखोगे theories जो है वो पैंडिंग तो एक छोटा सा lecture रहेगा इसमें आपको कोई भी doubt है तो वो ले लेंगे यह theory consider कर लेंगे और chapter number example number 13-14 जो है उसका मैं आपको solution दिखा दूँगा कि कैसे करना है ठीक है अचले तो फिर यह जो मैंने आपको homebook दिया वो आपको करके आना है 12 एंड देन 13